आपका अपना YouTube channel IT technical zone में आपका हार्दिक स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, आज आपको Engineering drawing में free hand tool, combination plier and outside micrometer कैसे बनाए जाते हैं, जो कि आज आपको एक ट्रिक के साथ मैं सिखाने वाला हूं। तो आइए स्टार्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले आपको क्या काम करना है, एक सेंटर लाइन लगानी है या फिर एक सीधी लाइन भी लगा सकते हो। इस लाइन को हम बेस मानकर आपको सिखाएंगे कॉम्बिनेशन प्लायर, क्योंकि आपके जितने भी फ्री हैंड टूल होते हैं उनकी कोई डायमेंशन नहीं होती, एक आप अनुमान लगाकर आपको एक लाइन लगानी होती है। सबसे पहले आपको क्या काम करना है, कुछ ही दूरी पे छोड़ के एक आपको ऐसे लाइन खींचनी है, ठीक है। उसके बाद में आपको कुछ ही दूरी के ऊपर, ठीक है, फिर एक लाइन आपको और खींचनी है इसी के पैरेलल, ठीक है ना, यानी ये दोनों जो लाइन है ये आपकी बराबर होनी चाहिए। उसके बाद आपको क्या काम करना है, नीचे की तरफ से इन लाइनों को ऐसे मिलाना है, ऊपर वाली लाइन भी हम मिला देते हैं। अगर इस तरीके से अगर आप बनाते हो तो आसानी से आप कॉम्बिनेशन प्लायर बना सकते हो। देखिए एक बन गया है स्क्वायर सा। उसके बाद में कुछ दूरी पे एक लाइन आपको और करनी है, कितनी लगानी है ये लाइन आपको इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद में देखिए ये पॉइंट और ये पॉइंट आपको ऐसे मिलाना है। उसके बाद में ये पॉइंट और ये पॉइंट फिर आपको ऐसे मिलाना है। रेडी। उसके बाद में आपको क्या काम करना है कि ये जो पॉइंट है कुछ ही दूरी पे आपको पता है कि प्लायर के जो आगे जो होते हैं कुछ टीथ कटे होते हैं, तो आपको क्या काम करना है, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। उसके बाद में क्या है, ग्रिपिंग के लिए एक छोटा सा कर्व होता है, ठीक है। उसमें आपको क्या काम करना है, पहले ऐसे ऐसे डॉटेड ऐसे ऐसे कर लेना है हल्का हल्का, ताकि आपका जो है वो सही बने। इसके ऊपर जिग जैग बना देते हैं ऐसे। उसके बाद में आपको क्या काम करना है कि ये जो पॉइंट है कुछ ही दूरी पे इस पॉइंट पे ऐसे करके आपको यहाँ से एक लाइन ऐसे क्रॉस करनी है ऐसे, ठीक है। उसके बाद में ये लाइन भी आपको ऐसे क्रॉस करनी है। इसी तरह से ये जो दूरी दी गई है इसी पॉइंट पे लगा के ऐसे आपको करना है और फिर ऐसे करना है, ठीक है ना। उसके बाद में क्या काम करना है, ये जो बीच की जो लाइन है इसको आपको डायरेक्ट करना है ऐसे। उसके जस्ट नीचे कुछ ही दूरी पे एक लाइन ऐसे खींचनी है और एक लाइन ऐसे खींचनी है, ठीक है। ये जो दोनों लाइनें हैं ये इस पॉइंट पे आपको ऐसे मिलानी है। तो इसका मतलब क्या है, ये एक तरह का कटर हमारा बन चुका है। उसके बाद में इतनी दूरी पे, ठीक है, एक अनुमानित आपको एक रेडियस लगाना है। तो यहाँ पे हम लगा देते हैं रेडियस।
ठीक है। रेडियस लगने के बाद में आपको पता है कि बीच में एक पीवट यानी एक तरह की रिवेट इसके अंदर लगी होती है, तो वो इस पॉइंट के ऊपर ऐसे यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक है ना। उसके बाद में आपको क्या काम करना है कि इसी के पैरेलल और एक इसी के पैरेलल दो कट आपको बनाने हैं। कैसे बनाने हैं? इस तरीके से बनाने हैं ये, ठीक है ना। अब पीछे का आपको क्या बनाना है, इसका हैंडल बनाना है। तो देखिए ये जो पॉइंट है, बीच का जो पॉइंट है, क्योंकि ये सेंटर लाइन इसीलिए लगाई थी कि इससे कुछ दूरी के ऊपर, कुछ दूरी पे आपको क्या काम करना है, ऐसे, और फिर कुछ ही दूरी पे आपको ऐसे, ठीक है ना। उसके बाद में ये जो वाला पॉइंट है इसको थोड़ा सा ऐसे करेंगे, ठीक है। उसके बाद में इतना ही दूरी पे अंदाजे से हम एक सर्कल और घुमाएंगे यहाँ से। तो ये आपका क्या है, प्लायर आपका रेडी हो चुका है। उसके बाद में आपको क्या काम करना है, ये जो वाली जो रेखा है यहाँ से इसको ऐसे मिटाना है, ठीक है ना। उसके बाद में ये जो है ये यहाँ पे ऐसे हो जाएगा और ये ऐसे हो जाएगा। उसके बाद में ये पार्ट ने मैंने समय बचत के लिए यहाँ पे लिख दिए हैं। तो नंबर एक पे क्या है आपका, जा है। जा कहाँ पे है, ये वाली दोनों जा है। तो आपको क्या काम करना है, ऐसे इस तरीके से, और यहाँ पे लिखना है वन नंबर, ठीक है ना। सेकंड नंबर पे क्या है, पाइप ग्रिपिंग। तो ये जो क्या है, यहाँ से हम क्या करते हैं, कोई भी राउंड बार है वो पकड़ने के लिए यहाँ पे प्रयोग करते हैं। तो आपको ऐसे करना है, यहाँ पे ऐसे, और ये एरो का निशान, और कितने नंबर पे है ये, दो नंबर पे। तीन नंबर पे क्या है, कटर दिए हुए हैं। कटर कहाँ पे है, वायर काटने के लिए यहाँ पे कटर का प्रयोग करते हैं। तो आपको ऐसे कितने नंबर पे है, थ्री नंबर पे। फोर नंबर पे क्या है, पीवट पॉइंट। पीवट पॉइंट कौन सा है, ये वाला है। इसको थोड़ा सा आपको डार्क कर देना है ऐसे ऐसे, ताकि पता चले, ठीक है। उसके बाद में क्या है, फाइव नंबर पे आपके क्या है, हैंडल है। तो ये दोनों आपके क्या है, हैंडल है, फाइव। तो ये देखिए ये कंप्लीट है। और ये एग्जाम में कितने नंबर का आता है, दो टूल बनाने आते हैं, फिफ्टी नंबर के आते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ये आपका एक बटे दो यानी साढ़े सात नंबर का आपका ये रेडी हो चुका है, कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद हम यहाँ पे बनाएंगे आउटसाइड माइक्रोमीटर। काफ़ी इजी है, एक सेंटर लाइन आपको लगानी है, एक अनुमानित दूरी पे आपको क्या काम करना है, एक ऐसे पॉइंट लगाना है, ठीक है। कुछ ही दूरी पे फिर एक पॉइंट और लगाना है, इन दोनों पॉइंटों को आपको मिलाना है, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या काम करना है, ऐसे करना है आपको, और यहाँ से जाते हुए आपको ये माइक्रोमीटर का फ्रेम आपको रेडी करना है। थोड़ा सा एक रेखा ऐसे आपको करनी है, ठीक है ना। उसके बाद में यहाँ से इसको क्या करना है, आपको ऊपर की तरफ से क्लोज करना है। अब यहाँ पे बना देते हैं, सबसे पहले क्या बनेगा यहाँ पे आपका स्पिंडल, ऐसे करना है। स्पिंडल के आगे कार्बाइड टिप लगा देते हैं और इस साइड में क्या बनेगा आपका एनविल। अगर सेंटर लाइन नहीं लगाते हो तो ये दोनों जो डायग्राम है बनाने काफ़ी मुश्किल हैं, ठीक है ना। तो देखिए ऐसा लग रहा है कि माइक्रोमीटर हमारा बन रहा है। उसके बाद में जस्ट क्या काम करना है, यहाँ पे इस स्थान पे आपको एक लॉक नट लगाना है, ऐसे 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 आपको करना है। उसके बाद में क्या लगेगा, यहाँ पे आपकी लगेगी स्लीव, रेडी। उसके बाद में आपको क्या काम करना है, यहाँ पे एक थिम्बल बनेगा। थिम्बल में आपको क्या काम करना है, थोड़ा सा टेपर कर देते हैं यहाँ से ऐसे ऐसे और ऐसे, ठीक है। उसके बाद फिर थिम्बल कर देते हैं, लंबाई इसकी। उसके बाद में क्या काम करना है, रैचेट आपको बनाना है ऐसे। इसके अंदर क्या करेंगे, ऐसे ऐसे आपको करना है, सेक्शन लाइन काटनी है ये, इसको नर्लिंग बोलते हैं, इसमें भी लर्निंग आ जाएगी, ठीक है ना। और ये यहाँ पे आपको ऐसे ग्रेजुएशन करनी है, वन टू और ये थ्री और ये ऐसे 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 ऐसे। देखिए काफ़ी आसान है इनको बनाना। देखिए आपका आउटसाइड माइक्रोमीटर रेडी हो चुका है और इसका यहाँ पे लिख देते हैं लिस्ट काउंट 0.01 mm, ठीक है ना। अब इसके पार्ट नेम हम जल्दी जल्दी लिखेंगे क्योंकि समय के लिए मैंने पहले ही ऑलरेडी लिखे हुए हैं। फ्रेम, फ्रेम कौन सा है, आपको ऐसे एरो का निशान लगाना है और ये क्या है आपका एक नंबर, ये इतना इतना क्या है फ्रेम है। उसके बाद में दो नंबर क्या है, ये वाली आपकी क्या है एनविल, यहाँ पे लिख देते हैं टू। उसके बाद नंबर थ्री पे क्या है, ये आपका स्पिंडल, नंबर थ्री पे कर देते हैं स्पिंडल। नंबर फोर पे क्या है, स्लीव है। स्लीव इसको हम बैरल भी बोल सकते हैं और स्लीव भी बोल सकते हैं। कहाँ से लेके यहाँ तक ये वाली, तो ये आपके आ जाएगी फोर नंबर पे। उसके बाद में है लॉक नट फाइव नंबर पे, कहाँ पे है ये वाला, रीडिंग को लॉक करने के लिए लॉक नट यहाँ पे लगाया गया। कितने नंबर पे है, फाइव पे। सिक्स नंबर पे क्या है, थिम्बल है। थिम्बल कौन सा है, ये वाला है।
और सेवन नंबर पे क्या है, ये जो पीछे जो है ये आपका रैचेट है। तो ये प्रिय विद्यार्थियों दोनों जो है मैंने रेडी कर दिए हैं। और ये भी आपका कितने नंबर का है, यानी इस तरीके से अगर आप बनाते हो तो पूरे नंबर ले सकते हो, ठीक है ना। यानी आपके 15 में से 15 नंबर, कोई मुश्किल नहीं है। फिर भी अगर इससे संबंधित अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझे comment कर सकते हो। आशा करता हूं कि ये टूल आपको जरूर पसंद आएंगे। फिर मिलता हूं एक नए वीडियो एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आपको जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।